आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, पिंकिश फ्लावर्स आप देख रहे होंगे, यूफोरबिया एनिफिला, यूफोरबियासी कुल का ये प्लांट है। समस्त प्लांट पार्ट का औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाया जाता है। ये जो आप देख रहे हैं, इसका हम जूस बनाकर अगर सेवन करते हैं तो किसी भी प्रकार की body के अंदर अगर पॉइजनिंग हो गई हो या फिर किसी ऐसे जहरीले कीट ने आपको काट लिया है और आपको पता नहीं है, रेडनेस हो गई है, सूजन हो गई है, आपको दर्द बना हुआ है या फिर अनकंट्रोल्ड पेन हो रहा है, तो आप इसका जूस बनाकर सेवन कर सकते हैं। इसका 10 से 15 एम एल जूस दिन में दो बार खाली पेट आप ले सकते हैं और इसका सुरस निकालकर घाव पे लगा सकते हैं। healing करने का कार्य करता है। कहीं जल गया है, कट गया है, वहाँ भी इसका ड्रेसिंग आप कर सकते हैं। पुलटिस बांध दीजिए। पुलटिस बनाने का तरीका होता है, इसको लेकर आप पीस लीजिए और इसकी ड्रेसिंग कर दीजिए, घाव आसानी से भर जाता है। साथियों, नेचुरली ये कॉन्स्टिपेशन को दूर करने वाला होता है, laxative का कार्य करता है, पुराने कॉन्स्टिपेशन को ठीक करता है। कई बार इंसिपिएंट कॉन्स्टिपेशन की समस्या होती है, कॉन्स्टिपेशन होता है लेकिन हमें पता नहीं चलता है। जनरली ऐसा पित्त विकार वाले व्यक्तियों में ऐसा होता है। जिन व्यक्तियों का पित्त बढ़ा हुआ होता है उनमें इंसिपिएंट कॉन्स्टिपेशन होता है। जनरली ऐसा होता है मित्रों, पित्त विकार वाले व्यक्तियों का मोशन बहुत जल्दी क्लियर होता है और उन्हें लगता है कि हमारा पेट साफ हो गया है, जबकि रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। वो इंसिपिएंट कॉन्स्टिपेशन पित्त के रोगियों को होता है, तो उसका इलाज इसी के स्वरस से किया जाता है। साथियों, लंबी अवस्था में अगर ये बना हुआ रहता है तो स्किन की प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती हैं, सोरियासिस की समस्या हो जाती है। तो सोरियासिस की अगर समस्या हो गई है, स्किन के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो गया है, माइक्रोबियल इन्फेक्शन हो गया है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स के कारण स्किन की टोनिसिटी, स्किन की health डिस्टर्ब हो गई है, स्किन की पीएच डिस्टर्ब हो गई है, उन सब की समस्याओं को ठीक करता है। आपको 10 से 15 एम एल इसका जूस भी पीना है और एक्सटर्नल अप्लाई करना है, त्वचा के ऊपर इसका पेस्ट बनाकर लगाना है। सभी प्रकार की पित्त जनित त्वचा के रोगों में उपयोगी है, स्किन की प्रॉब्लम्स को रेमिडिएट करने वाला होता है। मित्रों, आप इसको इकट्ठा कर लीजिए और सुखाकर इसका पाउडर बना के रख लीजिए। इसके फ्लावर्स मई से लेके जुलाई के मौसम तक रहते हैं।
उसके बाद इसके फ्लावर्स चले जाते हैं। देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। सभी प्रकार के किडनीज से रिलेटेड डिसऑर्डर्स की रामबाण औषधि है। आप इसको पाउडर बनाकर 5 ग्राम पाउडर का डिकॉक्शन बनाकर अच्छे स्वास्थ्य के लिए उपयोग में ला सकते हैं। सभी प्रकार की किडनीज, यूरेथ्रा, यूरेटर, इन सब से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं, inflammation, इन्फेक्शन, हार्मोनल डिसरेगुलेशन, इस तरह की जो समस्याएं भी हैं उनको भी अच्छे से ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, ये देखने में भले ही खरपतवार आपको लगे, लेकिन गुणों में विशिष्ट है। आप इसको अपने घर में, अपने गमले में आसानी से लगा सकते हैं। इसकी roots आप देख रहे होंगे, ये हर नोड पे इसकी roots डेवलप हो जाती हैं। आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। ये जो महान औषधियाँ जो प्रकृति ने हमें दी हैं, ये वरदान हैं, इनको हमें संरक्षित करना चाहिए और अपने उत्तम स्वास्थ्य के लिए हमें उपयोग में लाना चाहिए। हो सके तो सिंथेटिक मेडिसिन से यथासंभव बचें, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके लॉन्ग लास्टिंग साइड इफ़ेक्ट तो होते ही हैं। और जो औषधियाँ प्रकृति ने वरदान स्वरूप आपको दी हैं, आप उन्हें अपने दैनिक जीवन में अच्छे स्वास्थ्य के लिए उपयोग में लाइए। ये पित्त, पित्त से जनित कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन से जनित हार्मोनल इरेगुलेशन, उससे जनित skin problem, psoriasis, fungal infection और उससे जनित urinogenital disorders सभी में अच्छा कार्य करता है एक प्लांट और इतने सारे इसके औषधीय गुण। क्योंकि ये प्रकृति का दिया हुआ वरदान है, तो इसमें वो क्षमता होती है कि हमारे अच्छे स्वास्थ्य के साथ-साथ हमारे सभी विकारों को भी हरने वाला होता है। तो आप इस प्रकृति के गिफ्ट को संजोइए, संरक्षित कीजिए, अपने गमलों में लगाइए। इन्हीं कामनाओं के साथ कल सुबह साढ़े छः बजे फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ नई चर्चा के लिए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से, टेलीफोन के माध्यम से या कमेंट करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथियों, आपके क्षेत्र में इस घास को किस नाम से पुकारा जाता है, हो सके तो हमें ज़रूर आप लिख के कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।